बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो आप सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक। तो मैंने बहुत हो गया दिन, चार दिन, आज तो चौथा दिन है ईद को भी अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस सोचा कि चलो बनाते हैं पाइनएप्पल का हलवा। तो ये पाइनएप्पल यहाँ से मैंने ले लिया है और आज बनेगा पाइनएप्पल का हलवा। आपने पाइनएप्पल का हलवा किस किस ने खाया है फ्रेंड, कमेंट करके ज़रूर से बताना।
बिस्मिल्लाह।
तो बस यहाँ बाजू पे आज देखो नई जो मेरे को मोदी केयर से मिली थी ये प्लेटा, तो मैंने सोचा चलो आज नई प्लेटों का उद्घाटन करते पाइनएप्पल के हलवे के साथ।
ले ले मैं धाने डाल दिए, सफ़ेद तिल डाले, काले तिल डाले, ने कुलचा कर दिया अब्बा।
हाँ तो ये तो ये सारी मेहनत नहीं करनी है पजामा वो चले इतना ऐसा कभी कभार ठीक है।
अरे अरे अब्बा खाओ ने अब्बा, अरे अब्बा खाओ, नहीं नहीं खाओ ने अब अब्बा, बहुत मस्त बनाया, खाओ बिस्मिल्लाह बोल के।
हाँ तो
और बनाया था पाइनएप्पल का हलवा और बन गया दूधी का हलवा, और इसको बोलूँगी मैं गाजर का हलवा।
प्लेट लगा दी है। अब्बा आज मकाई की रोटी बनाई है, मेथी की भाजी ने मकाई की रोटी।
चलेगा।
अब्बा अब्बा
ये इसमें
अरे मकाई की रोटी, तो ये है मकाई की रोटी, मैं इस पर घी नहीं लगाया। अब्बा गाजर का हलवा बनाया तुम्हारे लिए। अरे सॉरी दूधी का नहीं, देखो मूंग की दाल, मेथी की भाजी नहीं बेटा, नहीं अब्बा मकाई की रोटी मैं लेकर आई, मकाई की रोटी लेकर आई अब्बा।
अब ये अम्मी ये स्पून उनको ज्यादा कर दो। वहाँ उनको दे दो ना पर।
अब्बा गाजर का हलवा, अरे सॉरी अब्बा मैंने बनाया, कैसा बना दूधी का हलवा? अच्छा बना अब्बा।
दूधी का हलवा विद डायमंड, आलमंड, आलमंड बहुत अच्छा बना है, बहुत अच्छा है।
आलमंड काजू बादाम दोनों डाले अब्बा, ड्राई फ्रूट डाल के, ड्राई फ्रूट सा लबालब बनाया अब्बा।
काजू भी डाला,
हाँ ये मैंने अब्बा के लिए डिश बनाई है।
अच्छा है।
बस तो मकाई की रोटी, दूधी का हलवा बनाना था, पाइनएप्पल का हलवा और बन गया दूधी का हलवा। और ये मैंने आप लोगों के साथ में बेडरूम की मेरी वीडियो, मेरा बेड दिखाया था, मेरी बेडशीट दिखाई थी जो एसी में, एसी के लिए ये ब्लैंकेट हैगा एसी में उड़ने के लिए, लेकिन मेरा ये बेड है तो जो मेरे Allah Ko बिल्कुल पसंद नहीं आया। आप लोगों के साथ मैंने इस तरह से सीधा साधा मेरा बेड दिखाया तो, तो अल्लाह ने भेज दिया बेड की सोप पे। जी हाँ दोस्तों, अल्लाह मेहरबान तो गधा पहलवान, बात है इसी तरह की। तो हम आए थे हमारे रिश्तेदार के घर पे, जहाँ पे हमारे को कुछ काम था, तो बस बात से बात यानी चली, तो उन्होंने बोला कि मेरे दामाद की बहुत ही अच्छी यानी बेड बनाते हैं, फर्नीचर बनाते हैं, डाइनिंग टेबल, सोफ़ा, यहाँ बाजू पे आप लोगों को डाइनिंग टेबल, सोफ़े सभी चीज़ें और एकदम रीज़नेबल प्राइस में और बहुत ही बढ़िया, आप जैसा बोलेंगे ऐसा बेड आप लोगों को बना के दे देंगे। तो बस मैं मेरी अम्मी और मेरे अब्बा के लिए बनाना चाह रही थी, सोफ़ा कम बेड बनाना था मेरे, क्योंकि मेरी मम्मी पापा जब भी आते हैं तो वो नीचे सोते हैं और हमारे ऊपर के दो बेडरूम हमारे ऊपर के रूम में, जो कि मेरी मम्मी पापा से चढ़ाता नहीं, ऊपर दो बेडरूम है और नीचे सिर्फ किचन और हॉल हैगा। तो बस यहाँ बाजू पे हाजी साहब ने हम लोग आए थे ये बेड देखने के लिए, मम्मी पापा के लिए। लेकिन फिर हमने ऐसा डिसाइड करा कि हम लोग जो हमारा बेड है वो नीचे रख देंगे और मम्मी पापा के लिए नीचे रख देंगे और हमारे लिए हम नया बेड ले लेते हैं। तो बस हम लोग यहाँ बाजू पे डिसाइड नहीं कर पा रहे कि हम कौन सा बेड लेवे, कौन सा बेड ख़रीदे। तो प्लीज़ फ्रेंड आप लोगों की हेल्प की ज़रूरत है। प्लीज़ फ्रेंड आप लोग हेल्प करिए, हमारे बेड कौन सा बेड हम लेवे, सिलेक्ट करें, कुछ समझ नहीं आता है अभी कौन सा न्यू यानी फैशन में है। तो प्लीज़ अभी रनिंग कौन सा चल रही है, तो प्लीज़ फ्रेंड आप प्यारे प्यारे कमेंट करके ज़रूर से बताना कि मैं मेरे घर के लिए, मेरे बेडरूम के लिए कौन सा बेड पसंद करूँ। तो आपके प्यारे कमेंट का इंतज़ार रहेगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ी अमानुल्लाह, इंशाअल्लाह फिर मिलूँगी नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।